वैसे तो यूएस Israel के अगेंस्ट कोई एक्शन लेता नहीं, लेकिन रिसेंटली कुछ एक्शंस अनाउंस किए हैं। यूएस ने बोला है कि जो West Bank के इलाके में एक्सट्रीमिस्ट Jewish settlers ने इंक्रोचमेंट करके पेलेस्टीनियन अरब्स के बीच में अपने सेटलमेंट्स बना रखे हैं और इन एक्सट्रीमिस्ट Jewish settlers ने रिसेंटली पेलेस्टीनियन अरब्स के अगेंस्ट वायलेंस भी किया है सात अक्टूबर के हमास अटैक के बाद। तो यूएस का बोलना है कि भाई West Bank के अंदर जो अरब्स रह रहे हैं वो तो शांत है ना, तुम उनके खिलाफ वायलेंस क्यों कर रहे हो? तो इन एक्सट्रीमिस्ट Jewish settlers के ऊपर कुछ sanctions लगाने की बात की है यूएस ने। इनको यूएस का वीजा वगैरह नहीं दिया जाएगा, अगर पहले दिया गया है तो उस वीजा को रिवोक कर दिया जाएगा। वैसे यूएस Israel और उसके नागरिकों के अगेंस्ट एक्शन नहीं लेता, बट यहां ले रहा है क्योंकि यूएस Israel से खासा फ्रस्ट्रेट हो चुका है। Israel और बेंजामिन नेतन्याहू यूएस की कोई बात नहीं मान रहे हैं। यूएस की सऊदी अरेबिया के साथ जितनी भी डीलिंग्स हैं वो Israel के गाजा वॉर की वजह से पूरी तरीके से फेल हो चुकी हैं। यूएस का जो रीजनल कनेक्टिविटी का प्रोग्राम था India Middle East Europe economic corridor, वो भी यहाँ पे Israel वॉर की वजह से फेल होता नजर आ रहा है और Israel यूएस की बिल्कुल सुन ही नहीं रहा है। तो इस एक्शन के थ्रू यूएस Israel को एक इनडायरेक्ट मैसेज दे रहा है कि भाई आप अपनी इस जंग को थोड़ा बहुत बंद करिए, इसका नुकसान बहुत ज्यादा हो रहा है। अब Israel इस एक्शन से कितना इफेक्ट होगा ये तो टाइम ही बताएगा।